हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं तुलिका और Cook_With_Tulika में आपका स्वागत है। तो चलिए आज बनाते हैं बहुत ही आसान तरीके से और बहुत ही ज़्यादा टेस्टी paneer ki sabji. और इस सब्जी को बनाने के पीछे जो स्टोरी है वो मैं आपको आगे बताऊंगी, तो वीडियो को बिल्कुल स्किप करके ना देखें। तो इस सब्जी को बनाने के लिए मैंने यहाँ पर दो प्याज, दो टमाटर और कुछ मसाले लिए हैं। तो मसाला में मैंने धनिया, जीरा, काली मिर्च, लाल मिर्च, थोड़ा सा थोड़ा सा अदरक और लहसुन लिया है। और प्याज को मैंने दरदरा पीस लिया है, टमाटर का बिल्कुल फाइन पेस्ट बनाया है, पनीर को भी मैंने पीस लिया है और मसाला भी मैंने बिल्कुल बारीक पीस लिया है। अब मैंने एक कढ़ाई लिया है और जब कढ़ाई गर्म हो गया है फिर मैंने उसमें तेल डाला है। तो मैंने दो बार में सारे पनीर को फ्राई किया है। आप चाहे तो कच्चा पनीर भी इसमें डाल सकते हैं, लेकिन अगर थोड़ा सा फ्राई कर देंगे तो सब्जी का टेस्ट जो है वो अच्छा हो जाता है। तो इस तरह से मैंने सारे पनीर को जो है वो फ्राई कर लिया है। अब सेम कढ़ाई में मैं थोड़ा सा और तेल लूँगी और उसमें थोड़ा सा जीरा डालूँगी। जीरा डालने के बाद इसमें मैंने एक तेज़पत्ता का डाला है। जब जीरा तेज़पत्ता थोड़ा सा चटक गया है फिर इसमें मैंने हल्का सा जो दरदरा प्याज पीसा है उसको डाल दिया है। और प्याज भूनते समय ही मैंने इसमें नमक डाल दिया है ताकि प्याज जो है वो अच्छी तरह से भून जाए। वो पार्ट शायद स्किप हो गया है, तो नमक मैंने इसमें डाला है प्याज भूनते समय ही। फिर इसमें मैंने टमाटर डाला है और इसे भी अच्छी तरह से भून लिया है। और जब तेल छोड़ने लगे प्याज और टमाटर का, फिर हम इसमें मसाला ऐड करेंगे। तो मसाला को भी मैंने पूरे साबुत मसाला को ही मैंने अच्छी तरह से मिक्सी में पीस लिया है। इसमें हल्दी मैंने नहीं पीसा है, तो अब मैं इसमें थोड़ा सा हल्दी ऐड करूँगी और फिर मसाला को हम अच्छी तरह से भून लेंगे। और इसे भी हमें तब तक भूनना है जब तक कि तेल जो है वो साइड से दिखने ना लगे। तो आप देख सकते हैं कि मसाला जो है वो हमारा अच्छी तरह से भून चुका है। तो अब हम इसमें पनीर ऐड करेंगे। इसमें कोई मलाई, कोई घी, कुछ भी हमें ऐड नहीं करना है। तो जो मैंने पनीर कट करके रखा था उसका पेस्ट बनाया है और उसी को मैंने इसमें ऐड किया है। और इससे जो है सब्जी का जो टेक्सचर है, कलर है और इसका जो टेस्ट है वो काफ़ी अच्छा हो जाएगा। तो इस सब्जी के पीछे जो स्टोरी है वो मैं आप लोगों को बताती हूँ। जो मेरी होम मेकर हैं वो भी मेरा वीडियो देखती हैं और जब मैं खाना बनाती हूँ तो मेरे साथ रहती हैं। तो उन्होंने मुझसे कहा कि दीदी अगर आप इतना काजू बादाम और मलाई डाल के सब्ज़ी बनाओगे तो हम लोग कैसे बनाएंगे, तो इतना कुछ होगा तभी तो मैं पनीर का सब्ज़ी बना पाऊँगी।
तो फिर मैंने सोचा कि क्यों ना मैं इस तरह से सब्ज़ी बनाऊँ कि हर तरह के लोग जो हैं वो इस सब्ज़ी को बना सकें। तो इसीलिए मैंने paneer ki sabji में कोई मलाई, कोई घी कुछ भी यूज नहीं किया है, कोई एक्स्ट्रा मसाला यूज नहीं किया है। जो घर का बेसिक मसाला है बस उन्हीं चीज़ों से मैंने इस सब्ज़ी को बनाया है। इस सब्ज़ी में मैंने थोड़ा सा लौंग और इलायची कूट कर ऊपर से डाल दिया है, तो इससे जो सब्ज़ी का टेस्ट है वो काफ़ी अच्छा हो जाएगा और एक अच्छा सा फ्लेवर आएगा। तो अब मैं इस मसाला को इस सब्ज़ी में अब ऐड कर दूँगी और फिर गैस को बंद कर दूँगी। और आप सब्ज़ी में रस अपने हिसाब से कम या ज़्यादा रख सकते हैं। आप इसे रोटी, पराठा, पूड़ी किसी भी चीज़ के साथ खाएं, ये काफ़ी टेस्टी लगेगा। तो आई होप आज की रेसिपी आप लोगों को पसंद आई होगी। रेसिपी पसंद आए तो please like, share and comment ज़रूर करें और मेरे चैनल पर नए हैं तो इसे subscribe भी कर लें। और इस दिवाली इस रेसिपी को आप बनाकर ज़रूर ट्राई करें। आप सबको और आपके फैमिली को ये बहुत ही ज़्यादा पसंद आएंगे। तो मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में एक नई रेसिपी के साथ। तब तक के लिए एंजॉय।